हाँ तो भाई कैसे हो सब लोग। देखो अभी तक मैंने आपको इस चैनल पे सिर्फ और सिर्फ ऑफिशियल ग्लोबल स्टेबल अपडेट्स के बारे में बताया जो कि आपके डिवाइस के लिए आ सकते हैं, बट उनमें ना INDIA का नाम मैंने कहीं भी नहीं लिया क्योंकि जो ग्लोबल और INDIA का रोल आउट है वो डिफरेंट होता है। ग्लोबल वाले सारे डिवाइस INDIA में लॉन्च नहीं होते, इस चीज़ का आपको पता होगा। तो उसके बेसिस पे मैंने आज पूरा दिन थोड़ा सा ना निकाल के सोचा और देखा यहाँ पे जो है क्या कुछ डिवाइसेस हो सकते हैं, कब तक आपको जो अपडेट देखने को मिलेगा। और इस वीडियो में कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट अभी तक नहीं की गई रोल आउट की INDIA के लिए, जब आएगी तो वो भी आपको मैं डेफिनेटली बताऊंगा। बट आज की वीडियो में मैं अपने एक्सपेक्टेशंस आपको बताता हूं और आप जो है आ, उसके अकॉर्डिंगली ना एक्सपेक्ट कर सकते हो जो अपडेट है वो कब तक आपको मिलेगा। और बेसिकली ये लास्ट ईयर के ऊपर ही बेस्ड होने वाला है। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं एंड वीडियो को ध्यान से देखते रहना। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लो अभी के अभी, और 100 लाइक्स का टारगेट है, I hope आप इसको कंप्लीट ज़रूर से करोगे। सबसे पहले देखो भाई ये है लास्ट ईयर का रोल आउट शेड्यूल जो कि xiaomi HyperOS 1.0 का है। और इसमें अगर आप देखोगे जो रोल आउट शेड्यूल था वो Q2 2024 तक चला था, यानी कि इसी साल Q2 2024 तक जो है अपडेट्स मिले थे। बट हाँ मई अप्रैल यहाँ पे जो है अप्रैल तक ना यहाँ पे जो अपडेट्स हैं वो ऑलमोस्ट सब डिवाइसेस को मिल चुके थे। तो इसके बेसिस पे मैं आपको यहाँ पर वीडियो बताने वाला हूँ। और ये है MIUI 14 का जो कि 2023 का है। ये Q3 three तक था, बट मेरे को लगता है Q2 तक ही जो है 2.0 का अपडेट रोल आउट शेड्यूल होगा। अब काफ़ी लोग ऐसे बोल रहे हैं, देखो ये Redmi Note third, 14 Pro series है, यानी कि Redmi Note 14 series India में लॉन्च होने वाली है और ऑफिशियल कंफर्मेशन है वो नाइन्थ ऑफ दिसंबर 2024 है। बट आपको पता होगा कि यहाँ पे इतनी जल्दी आपको जो है HyperOS 2.0 का अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। रीज़न सिंपल है भाई, अभी तक Redmi Note 14 series को लॉन्च हुए हुए चाइना के अंदर ऑलमोस्ट दो मंथ होने वाले हैं, बट उनको भी कोई भी HyperOS 2 का अपडेट फिलहाल देखने को नहीं मिला। और अगर यहाँ पे नाइन्थ ऑफ दिसंबर में ये लॉन्च होंगी तो भाई ये HyperOS 2 के साथ में नहीं आएंगी, इनमें HyperOS 1.0 आएगा। और इस बार जो Redmi Note 14 series है वो INDIA के अंदर काफ़ी जल्दी आ रही है, ऑलमोस्ट आप मान के चलो एक मंथ पहले लॉन्च कर रहे हैं। जो यहाँ पे लास्ट ईयर Note 13 series थी ना, मेरे को याद है वो first of first week of the January 2024 में लॉन्च हुई थी INDIA के अंदर। बट उस टाइम पे जो है चाइना के अंदर Redmi Note 13 series को HyperOS 2.0 मिल चुका था, बट इस बार अभी तक नहीं मिला। तो आप ये चीज़ कंफर्म मान के चलो यहाँ पे HyperOS 1.0 ही आपको देखने को मिल सकता है प्रोबेबली मेरे एक्सपेक्टेशंस के अकॉर्डिंगली। बाकी आप अपने थॉट्स ज़रूर से शेयर करना। और फर्स्ट वीक में जब आया था तो भी यहाँ पे एक Redmi Note 13 5G phone था, उनको अपडेट नहीं मिला था, बाकी Note series को मिल चुका था, बट उसको काफ़ी लंबे टाइम बाद xiaomi ने जो है रोल आउट किया था उसके लिए जो अपडेट है 1.0 का। और एक और भाई इंटरेस्टिंग चीज़ आ चुकी है जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ। जो ग्लोबल डिवाइसेस हैं उनके लिए अभी मंथली अपडेट्स आने वाले हैं। xiaomi global के जो वाइस प्रेसिडेंट है उन्होंने यहाँ पे ट्वीट किया है और यहाँ पे आप देख सकते हो अभी मंथली अपडेट्स 2025 के अंदर आ सकते हैं। और ये सिर्फ और सिर्फ फ्लैगशिप फ़ोन्स के लिए होगा, जो मिड रेंज होते हैं उनके लिए क्वार्टरली जो है अपडेट्स आएंगे, फ्लैगशिप के लिए हो सकता है। चाइना में ये चीज़ ऑलरेडी यहाँ पे इसी साल जुलाई वगैरह के अंदर ना इंप्लीमेंट कर रखी थी xiaomi ने, तो वहाँ पे अपडेट्स मिलते हैं। अब मैं आपको INDIA का रोल आउट शेड्यूल बताता हूँ कि कौन सा डिवाइस है जिसको अपडेट मिल सकता है और एक्सपेक्टेड डेट क्या हो सकती है। सबसे पहले मैंने सारे डिवाइसेस का पिछले जो है साल के अकॉर्डिंगली ना यहाँ पे एक लिस्ट तैयार की है, जो कि आप xiaomi की देख सकते हो। सबसे पहले Xiaomi 14 Ultra, Xiaomi 14, Xiaomi 13 Pro, यही सारे डिवाइसेस I think India के अंदर लॉन्च हुए हैं xiaomi series के फ्लैगशिप वाले। और हो सकता है जनवरी तक यहाँ पे xiaomi 15 आ जाए, वो तो HyperOS 2 के साथ में ही आएगा, क्योंकि उसमें HyperOS 1 कभी आया ही नहीं चाइना के अंदर, क्योंकि सबसे पहला डिवाइस ही वही बना था भाई चाइना के अंदर जब HyperOS 2.0 आया था, तो वो प्री इंस्टॉल्ड आएगा, इनको मिल सकता है। और अब ये जो है स्टार्ट कब होगा, लास्ट ईयर आपको याद होगा तो दिसंबर का जो लास्ट वीक था तब से यहाँ पे रोल आउट स्टार्ट कर दिया था चाइना INDIA के अंदर xiaomi ने। तो लास्ट वीक में आप अभी मान सकते हो, क्योंकि भाई टाइम लगता है अपडेट्स आने में। आपको पता होगा ग्लोबल के अपडेट्स कितने डिले हो रहे हैं, मैंने सेपरेट वीडियो में आपको बताया था, और ये भी आपको डेफिनेटली डिले ही देखने को मिलेगा। तो लास्ट वीक ऑफ दिसंबर आप मान सकते हो, चाहे नोट 14 सीरीज आए या ना आए, बट आपको जो अपडेट्स हैं वो लेट ही देखने को मिलेंगे। और ये यहाँ पे मार्च या फिर जो है अप्रैल मई तक चलने वाला है जो सीरीज होगी। जो लास्ट वाले अपडेट्स होंगे एंड्रॉयड 14 बेस्ड, वो यहाँ पे आपको लास्ट में मिलेंगे मार्च अप्रैल वगैरह के बाद में यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। अब Redmi Note series में आप देख सकते हो, Redmi Note 14 series आपको देखने को मिलती है। ये मेरे को इंटरनेट से मिले है, इसमें इस बार ना हो सकता है Pro Max भी आ जाए, Note 14 Pro Max। और Redmi Note 13 series के ऑलमोस्ट सारे डिवाइसेस आप मान सकते हो। अगर सारे नहीं मानना चाहते तो यहाँ पे जो मेन मेन आपको मिलता है लाइक Note 13 Pro 5G हुआ, Pro हुआ, या फिर Redmi Note 13 5G है, इनको तो प्रोबेबली यहाँ पे फर्स्ट Q1 2025 के अंदर ही अपडेट मिलेगा, यानी कि जनवरी के स्टार्टिंग में आपको इसके अपडेट्स मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। और पोको के जो डिवाइस है वो आप देख सकते हो, F6 है, X6 Pro, X6 और M6 Pro यहाँ पे डिवाइस है, इनको प्रोबेबली फर्स्ट यहाँ पे जो है अपडेट्स देखने को मिल जाएंगे। अब अगर आप पूछना चाहते हो कि Redmi के जो बजट डिवाइस है Redmi 13 C 5G, Redmi 12 5G, ये भी इंक्लूड किए जा सकते हैं Q1 2025 के अंदर, तो प्रोबेबली मार्च तक इन सभी डिवाइसेस को अपडेट मिल जाएंगे। और अगर भाई आपका डिवाइस यहाँ पे लॉन्च हुआ है काफ़ी जल्दी, यानी कि अभी लेटेस्ट में, और मैंने इसको इंक्लूड नहीं किया, तो कमेंट्स में ज़रूर से बताना।